Hello friends and my dear student, welcome to my channel. आज हम आपको दे रहे हैं polytechnic question paper परीक्षा तिथि 12 सितंबर 2020 का आंसर की मैथ्स पोर्शन के। तो यहाँ पर हम 50 क्वेश्चन है मैथ के, सभी का फुल सॉल्यूशन आंसर की आपको देंगे। तो पहले भाग में हम यहाँ पर 10 क्वेश्चन का सॉल्यूशन आपको दे रहे हैं। तो उसमें देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, तीन के प्रथम नौ गुणज का औसत क्या होगा। तीन के प्रथम नौ गुणज, तो देखिए तीन के जो प्रथम नौ गुणज होते हैं वो तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अठारह, इक्कीस, चौबीस, सत्ताईस होते हैं। ठीक है, अब इनका औसत पूछा तो इसका मतलब इन सबको जोड़ना है और नौ से भाग देना है। तो औसत का ये फॉर्मूला होता है, देखिए नौ से भाग दिया, आया आंसर पंद्रह। तो इसका जो राइट आंसर हो गया पंद्रह। यहीं पे देखिए दूसरा क्वेश्चन की बात करें तो दूसरा क्वेश्चन है, दो रेखाएं ये हैं, इनके बीच की दूरी याद कीजिए। तो इसका सीधा फॉर्मूला आता है, अगर दो रेखाएं हैं तो इनके बीच की दूरी का फॉर्मूला होता है ये। तो इसमें तुल्य का चिन्ह आता है, यानी कि जो बड़ा होता है उसे पहले लिख दिया जाता है। तो इसे जो सिंबल है बीच वाला, इसे बोलते हैं तुल्य। तो सी वन सी टू में जो बड़ा होता है उसे पहले लिख दिया जाता है। तो इसका जो राइट आंसर है वो डी है। यहीं पे क्वेश्चन नंबर 53 है इसका, इतने के गुणनखंड कीजिए। तो इसके गुणनखंड करने के लिए हम सबसे पहले इसमें से देखिए वन अपॉइंट थ्री कॉमन लेंगे। तो तीन कॉमन लेने का मतलब यह है कि या यूँ कहेंगे इसको तीन से गुणा और तीन से भाग कर देंगे। तो तीन से भाग करा वो तो यहीं रहा, जो गुणा की वो अंदर एंट्री कर दी। जब एंट्री अंदर एंट्री करेंगे तीन की तो तीन कट जाएगा, यहाँ पर तीन दूनी छः हो जाएगा, तीन नम सत्ताईस हो जाएगा। अब हम इसके गुणनखंड करेंगे तो नौ तिया सत्ताईस। तो यहाँ पर देखिए तो इसके गुणनखंड हो गए, यहाँ पे नौ कॉमन ले लिया, यहाँ से तीन कॉमन ले लिया और x minus नौ एक्स प्लस थ्री इसके गुणनखंड हो गए। तो इसका राइट आंसर आ गया फर्स्ट वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौवन। तो चौवन में क्या देखिए इसमें हमें जो है एक्स प्लस जेड की वैल्यू हमें निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे, पहले जो हमें रिलेशन दे रखा है उसे हम के मान लेंगे और फर्स्ट लास्ट के इक्वल रखेंगे। और यहाँ पर देखिए एक बात बता दें, वन अपॉन एक्स दूसरी तरफ जाके क्या होता है पलट जाता है। पलटने का मतलब एक्स अपॉन वन हो जाएगा, यानी ए की जो वैल्यू हो जाएगी वो हो जाएगी के की पावर एक्स। बिल्कुल इसी प्रकार से बी की वैल्यू हो जाएगी के की पावर वाई। यहाँ से हम करेंगे बी की power one upon y is equal to k और सी की power one upon z is equal to k. तो यहाँ से वैल्यू हो जाएगी बी की, क्योंकि दूसरी तरफ जाके पलट जाती है। तो यहाँ पे के की पावर वाई हो जाएगी, सी की वैल्यू है के की पावर जेड। हमें दे रखा है v square is equal to a c. तो v square is equal to a c में हम बी, ए और सी की वैल्यू रख देंगे। अब देखिए यहाँ पे जब वैल्यू रखेंगे तो चूंकि स्क्वायर है तो टू वाई हो गया, गुणा में घातें जुड़ जाती हैं, के की दोनों पावर जुड़ जाएंगे, एक्स प्लस जेड, दोनों तरह से घातों की तुलना करेंगे तो x plus z is equal to two y, यानी एक्स प्लस जेड की जो वैल्यू हो गई वो टू वाई हो गई। तो राइट आंसर हो गया इसका चौवन का सी।
अब यहाँ पर पचपन क्वेश्चन देखिए, ये इतने का मान ज्ञात करना, तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन था। तो क्या करना था हमें इसमें, पहले एलसीएम लिया हमने, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे कुछ नहीं है तो नीचे बटे में वन मान लेते हैं। यहाँ पे हमने क्या लिया, इसका एलसीएम लिया। तो एलसीएम लेंगे तो बाई की यहाँ वन से गुणा हो जाएगी। अब यहाँ पर देखिए एक काम करेंगे, यहाँ एक्स माइनस वाई है, यहाँ वाई माइनस एक्स है, तो हम ऊपर से माइनस कॉमन लेंगे। तो माइनस कॉमन लेने से ये जो प्लस है ये माइनस हो जाएगा, और माइनस होने के बाद देखिए यहाँ हो गया वाई माइनस एक्स से वाई माइनस एक्स कैंसिल हो गया, वन माइनस वन जीरो, यानी जीरो इसका राइट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर अब हम देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर छप्पन। छप्पन देखिए ये है, ये भी आसान क्वेश्चन है। दो व्यंजकों का मासा दे रखा है और लासा ये दे रखा है और एक व्यंजक जो है ये है, तो दूसरा व्यंजक हमें निकालना। तो ये फॉर्मूला होता है पहला व्यंजक गुणा दूसरा व्यंजक बराबर मासा गुणा लासा। तो हमें पहला व्यंजक दे रखा है ये, दूसरा व्यंजक हमने थोड़ी देर के लिए मान लिया क्यू एक्स, मासा की जगह रख दिया पी प्लस थ्री, लासा की जगह ये रख दिया हमने। अब हमें क्यू एक्स निकालना तो ये P square minus four P minus twenty one को बटे में ले जाएंगे, इसके हम गुणनखंड भी करेंगे P square minus four P minus twenty one के। तो इसके जो गुणनखंड करें, देखिए यहाँ पे हमने इसे गुणनखंड कर दिए, पी कॉमन ले लिया, यहाँ पे थ्री कॉमन आ जाएगा तो ये गुणनखंड हो जाएंगे, पी प्लस थ्री से पी प्लस थ्री कैंसिल हो जाएगा। अब हम पी माइनस सेवन से इसको भाग देंगे, तो पी माइनस सेवन से देखिए इसको हमने भाग दिया, भाग देने के बाद कितना आया है, ये आया। तो इसका जो राइट आंसर हो गया P square minus two P minus पंद्रह, यानी कि इसका जो राइट आंसर हो गया वो ए हो गया। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर देखिए सत्तावन स्क्रीन पे है, इसमें क्या है, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। तो यहाँ पे देखिए रूट लिखा है, रूट का मतलब होता है यहाँ पे दो, दो का मतलब इसके हमने टुकड़े करेंगे, देखिए सोलह के चार गुणा चार, यहाँ पे तीन लिखा तो इसका मतलब इसके तीन टुकड़े करने हैं, ठीक है। जब तीन लिखा होता है यहाँ पे तो तीन का पेयर बनाते हैं, जब यहाँ पे कुछ नहीं है तो दो समझा जाता है, तो दो के पेयर बनेंगे। तो इन दो में से एक बाहर आ जाएगा, इसमें तीन में से एक बाहर आ जाएगा। इक्कीस चार पच्चीस सात दो सत्ताईस, सत्ताईस के टुकड़े करेंगे, तीन गुणा तीन गुणा तीन। अब देखिए यहाँ भी तीन है तो इसके तीन का पेयर बना, और जैसे ही इससे बाहर निकालेंगे तो तीन रह जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो गया डी। अब यहीं पे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 58। रवि एक काम को दो दिन में और कमल उसी काम को छः दिन में पूरा करता है, यदि दोनों मिलकर उस, उसको करें तो उसे कितने दिनों में समाप्त कर लेंगे। देखिए रवि जो है कोई एक काम है, एक काम उसे दो दिन में कर रहा है, तो भाई एक दिन में क्या करेगा, उसका आधा करेगा, यानी एक बटे दो काम। तो रवि का एक दिन का काम कितना हो जाएगा, एक बटे दो। इसी तरह कमल जो है ये छः दिन में कोई एक काम करता है तो एक दिन में कम करेगा, कम के मतलब एक बटे छः। अब दोनों को जोड़ दिए तो रवि और कमल के एक दिन का काम कितना हो गया, हमने एलसीएम ले लिया छः, छः लेगा आया दो बटे तीन। तो दो बटे तीन जो कर रहे हैं वो एक दिन का काम है, तो कुल काम निकालने के लिए इसको पलट देंगे तो कुल काम हो जाएगा तीन बटे दो, दो से भाग देंगे, इसे लिख सकते हैं एक सही एक बटे दो, यानी कि इसका जो राइट आंसर है बी हो गया। अब उसके बाद देखते हैं उनसठ क्वेश्चन, ये भी आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या है, एक वृत्त का क्षेत्रफल सौ पाई सेंटीमीटर स्क्वायर है, उस जीवा की लंबाई कितनी होगी? ये जो जीवा ए बी है इसकी लंबाई हमें निकालनी है। केंद्र से दूरी जो है जीवा की छः सेंटीमीटर है। तो देखिए, तो इसमें हम क्या करेंगे, समकोण पहले वृत्त के क्षेत्रफल का सूत्र हमने लगाया और यहाँ पे क्षेत्रफल दे रखा सौ पाई, तो देखिए पाई से पाई यहाँ कैंसिल हो जाएगा, इसका वर्गमूल ले लेंगे तो आर के ये हो जाएगा हंड्रेड और हंड्रेड का जो वर्गमूल होता है वो होता है दस, ठीक है। अब समकोण त्रिभुज ओ सी ए में लगाया हमने पाइथागोरस प्रमेय, यहाँ से सोल्व करके ए सी की जो वैल्यू आ गई वो आठ, आठ सेंटीमीटर आ गई। हमसे पूछी जीवा ए बी, जीवा ए सी जो वो ए सी की डबल होगी, यानी कि ए सी आठ निकाली हमने तो जीवा ए सी हो जाएगी आठ दूनी सोलह, सोलह सेंटीमीटर। तो इसका राइट आंसर हो गया ये वाला। अब देखिए सिक्सटी क्वेश्चन, निम्न आंकड़ों की माध्य ज्ञात कीजिए। माध्य किसे कहते हैं? दिए गए आंकड़ों को आरोही अथवा अवरोही में क्रम में रखने पर ठीक बीच का जो पद होता है उसे हम माध्य कहते हैं। तो पहले हमने दिए गए आंकड़ों को आरोही क्रम में लिख लिया। आरोही क्रम में रखते समय आपको ये ध्यान रखना है कि कोई पद छूटना नहीं चाहिए। तो यहाँ पर देखिए जो ठीक बीच में कौन से पद बने हैं, तो हम चार कदम इधर से चले, चार कदम इधर से चले और बीच में दो पद बच गए ये वाले, ठीक है। अब माध्यिका निकालनी तो दोनों को जोड़ के आधा कर देंगे, तो दोनों को जोड़ा हमने आधा करा तो सत्ताईस पॉइंट फाइव आ गया, ये इसका राइट आंसर आ गया। तो यहाँ पर देखिए हमने क्वेश्चन नंबर इक्यावन से लेकर साठ तक यानी दस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हमने दे दिया है। इससे अगले पार्ट में हम अगले क्वेश्चन का सॉल्यूशन हम देंगे शीघ्र ही। तो अगले पार्ट इसी वीडियो के लास्ट में हम उसका लिंक मिल जाएगा। अगली वीडियो तक के लिए हमारे चैनल बने रहें, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।